Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन के science chapter Natural Resources को। ये इस चैप्टर का पार्ट टू वीडियो है। इस वीडियो में हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा बच्चों हमने आपकी क्लास के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की चैप्टर एक्सप्लेनेशंस और बाकी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल ऑलरेडी करवा रखे हैं। उनका प्लेलिस्ट लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो एक बार उन प्लेलिस्ट के लिंक्स को ज़रूर से ज़रूर चेक करें। वहां आपको साइंस के, एसएस के, इंग्लिश के, बाकी सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स अवेलेबल मिल जाएंगे। तो चलिए करते हैं शुरू हमारा part two, mineral riches in the soil. Air और वाटर के बारे में हमने पार्ट वन में डिस्कस कर लिया था। अब इस पार्ट टू में हमें अगले Natural Resource यानी सॉइल के बारे में डिस्कस करना है। सॉइल एक इंपॉर्टेंट Natural Resource है। सॉइल के ऊपर ही किसी भी एरिया की डाइवर्सिटी, भाई कितनी अलग-अलग तरह के प्लांट्स और एनिमल्स उस एरिया में पाए जाएंगे, ये वहाँ की सॉइल के ऊपर ही डिपेंड करता है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि सॉइल है क्या और बनती कैसे है। अर्थ की जो आउटर मोस्ट लेयर है जिसको क्रस्ट कहा जाता है, ठीक है, जिस लेयर में मिनरल्स पाए जाते हैं, यही लेयर सॉइल को बनाती है और यही लेयर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को न्यूट्रिएंट्स भी प्रोवाइड करती है। कैसे प्रोवाइड करती है वो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन ये मिनरल्स ऑर्गेनिजम्स को तब तक अवेलेबल नहीं होंगे जब तक कि ये ह्यूज रॉक्स में से निकाल नहीं लिए जाते। जो मिनरल्स अवेलेबल हैं अर्थ के क्रस्ट में, वो रॉक्स के अंदर, बड़ी-बड़ी चट्टानों के अंदर हैं वो मिनरल्स, और जब तक वो रॉक्स के अंदर रहेंगे तब तक लिविंग ऑर्गेनिजम्स उनको यूज नहीं कर पाएंगे। बहुत लंबे टाइम तक, thousands and millions of years तक, जो रॉक्स होती हैं अर्थ की सरफेस पे, उनको छोटे-छोटे पीसेस में डिवाइड कर दिया जाता है कुछ फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल प्रोसेसेस के जरिए। और जब ये बड़ी-बड़ी चट्टानें टूटती हैं तो सोइल के बहुत पटे पतले पतले छोटे-छोटे पार्टिकल्स बनते हैं। इन छोटे-छोटे पार्टिकल्स को ही हम क्या बोलते हैं, सॉइल बोलते हैं। और सॉइल फॉर्मेशन की इस प्रोसेस को कहा जाता है weathering. This process is called weathering. जब बड़ी-बड़ी रॉक्स छोटे-छोटे फाइन पार्टिकल्स में टूट जाती है, सॉइल बन जाती है, तो इस सॉइल फॉर्मेशन के प्रोसेस को क्या कहा जाता है, वेदरिंग कहा जाता है। अब आगे वो फैक्टर्स जो वेदरिंग में हेल्प करते हैं। सबसे पहला फैक्टर है सन। सन जो है वो दिन के वक्त रॉक्स को हीट करके एक्सपेंड कर देता है। देखिए फिजिक्स में कंसेप्ट है थर्मल एक्सपेंशन का। जब भी कोई ऑब्जेक्ट हीट अप होता है तो वो एक्सपेंड होता है, जब भी वो कूल होता है तो वो क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। ज्यादातर के साथ ऐसा चीज है, कुछ एक्सेप्शंस भी हैं थर्मल एक्सपेंशन के, लेकिन ज्यादातर के, के साथ यही होता है। रात के वक्त क्या होती है, रॉक्स जो है वो ठंडी हो जाती है और क्या करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट करती हैं।
रॉक्स के जो सारे रॉक्स कई पार्ट से मिलकर बनी होती है, कई चीजें होती है रॉक्स के अंदर, अलग-अलग चीजें होती हैं। ये एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट एक तरीके से एक रेट पे नहीं करती, इसीलिए रॉक्स के अंदर क्रैक्स बन जाते हैं और ये क्रैक्स जो हैं वो सॉइल को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ देते हैं। तो सन क्या करता है, उनको हीट अप करके एक्सपेंड करता है, रात के वक्त ठंडी करके वो सिकुड़ जाती, होके वो सिकुड़ जाती हैं रॉक्स। लेकिन ये जो, अ, एक्सपेंडिंग, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन है ये एक जैसी नहीं होती, क्योंकि रॉक्स के अंदर अलग-अलग तरह के, अ, सब्सटेंसेस पाए जाते हैं, जिसकी वजह से रॉक्स के अंदर बड़े-बड़े क्रैक्स बन जाते हैं, ठीक है, और यही क्रैक्स जो है वो सॉइल फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। आगे बात आती है, अ, वाटर की। वाटर दो तरीके से सॉइल फॉर्मेशन में हेल्प करता है। पहला तो वाटर रॉक्स के उन क्रैक्स के अंदर, उन दरारों के अंदर घुस जाता है जो सन की वजह से बनी थी, जो मैंने ऊपर बताई है। इनके अंदर जाके अगर टेम्परेचर कम है तो वाटर फ्रीज हो जाता है, फ्रीज होके क्रैक्स को और भी चौड़ा कर देता है, क्योंकि जब पानी से बर्फ बनती है तो बर्फ फैलती है, उसके अंदर स्पेसेस ज्यादा होते हैं तो वो फैलती है, ठीक है। तो आगे आता है दूसरा तरीका क्या है। पहला तरीका तो ये आ गया, बर्फ बन के वो उन क्रैक्स को और चौड़ा कर देता है। दूसरा तरीका है बहता हुआ पानी जब इन हार्ड रॉक्स के ऊपर से बहुत लंबे टाइम तक गुजरता रहता है, एक दो बार नहीं कई सालों तक, ठीक है, 100 सालों तक, 200 सालों तक जब गुजरता रहता है तो फास्ट फ्लोइंग वाटर जो है वो बड़े और छोटे पार्टिकल्स को, रॉक्स के पार्टिकल्स को अपने साथ बहा ले जाता है, जिससे रॉक्स एक दूसरे के साथ रब करती हैं, एब्रेजन होता है, एक दूसरे के साथ रगड़ खाती हैं रॉक्स, और इस रगड़ खाने की वजह से रॉक्स के छोटे-छोटे पार्टिकल्स बहुत लंबे टाइम में, ऐसा नहीं है कि एक रॉक दूसरे के ऊपर रगड़ खाई और वो टूट गई, ऐसा नहीं होता। जब ये रगड़ खाने का प्रोसेस या एब्रेजन का प्रोसेस लंबे टाइम तक चलता है तब रॉक्स जो हैं वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में चेंज हो जाती हैं। फिर वाटर जो है, बहता हुआ जो पानी है, ये इन पार्टिकल्स को, सोइल को पार्टिकल्स को अपने साथ बहा ले जाता है और अपने रास्ते में कहीं भी डिपॉजिट कर देता है। जैसे गंगा का, गंगा वैली का जो प्लेन्स बने हैं गंगा की वजह से, आसपास जो फर्टाइल प्लेन्स बने हैं, इंडस वैली की वजह से जो प्लेन्स बने हैं, इंडस रिवर्स, रिवर की वजह से जो प्लेन्स बने हैं, वो ऐसे ही बने हैं, ठीक है। पानी के साथ बह के मिट्टी को उन्होंने अपने किनारों पे डिपॉजिट कर दिया और जहां जहां उन्होंने मिट्टी को डिपॉजिट किया वहां वहां फर्टाइल एरियाज तैयार हो गए, ठीक है। तो इसीलिए पेरेंट रॉक यानी जिस चट्टान से बनी हुई है सोइल, उससे कई हजार किलोमीटर दूर भी उसके पार्टिकल्स पाए जा सकते हैं। This is because of the water, ठीक है। आगे आता है विंड। विंड भी कुछ तरीके से वाटर की तरह रब करती है रॉक्स के साथ, उनको वियर करती है, उनको तोड़ती है, उनको कमजोर करती है। स्ट्रॉन्ग विंड्स भी रॉक्स को तोड़ने में हेल्प करते हैं, इरोड करने में हेल्प करते हैं। विंड जो है इसके अलावा एक जगह से दूसरी जगह तक भी सॉइल को पहुंचाने में हेल्प करती है, ठीक पानी की तरह। तो सन का हमने डिस्कस कर लिया, वेदरिंग में क्या रोल है, वाटर का डिस्कस कर लिया, और क्या नाम है हमने विंड का डिस्कस कर लिया, अब आता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स। कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी सॉइल फॉर्मेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जैसे लाइकेन के बारे में हमने पीछे पढ़ा था, जो सल्फर ऑक्साइड्स के साथ काफ़ी सेंसिटिव होता है। ये भी रॉक्स की सरफेस पे उग, उगा हुआ पाया जाता है। जब ये ग्रो करता है तो ये कुछ सब्सटेंसेस रिलीज करता है जो रॉक सरफेस को पाउडर बनाने में, रॉक सरफेस को तोड़ने में काम में आता है, ठीक है। और इस रॉक के टूटने से सोइल की एक काफ़ी थिन लेयर बन जाती है। दूसरे छोटे प्लांट्स जैसे कि मोसेस भी इन रॉक्स की सरफेस पे अब उग पाते हैं। पहले तो लाइकेन उगा, लाइकेन ने कुछ सब्सटेंसेस रिलीज करके रॉक के कुछ पार्टिकल्स तैयार कर दिए। जब वो थोड़े बहुत पार्टिकल्स तैयार हो गए सोइल के, अब उस थोड़ी सी सोइल के ऊपर मोसेस भी उग पाएँगे। अब ये मोसेस क्या करेंगे, इस रॉक को और आगे तोड़ेंगे। लाइकेन ने शुरुआत की, मोस ने उसको आगे बढ़ाया, ठीक है। धीरे धीरे जो बिग ट्रीज की रूट्स हैं वो भी इन क्रैक्स के अंदर पेनेट्रेट करेंगी और उस रॉक को पूरी तरीके से तोड़ के मिट्टी में बदलने में हेल्प करेंगी, ठीक है। यहाँ पे हम क्या एक्टिविटी में हमें क्या कहा गया है कि काफ़ी ज़्यादा पानी में मिट्टी डालिए और मिट्टी को जोर जोर से जोर जोर से स्टर कीजिए, ठीक है, और उसके बाद उसको सेटल डाउन कर दीजिए, सेटल डाउन होने दीजिए मिट्टी को, वाटर को अनडिस्टर्ब्ड छोड़ दीजिए। तो आप देखेंगे कि जो मिट्टी है वो लेयर्स बना लेती है, मिट्टी जो है वो लेयर्स बना लेती है। तो इससे पता चलता है, इस एक्टिविटी से पता चलता है कि सोइल एक नहीं है, सोइल एक मिक्सचर है, इसमें अलग-अलग तरह के सब्सटेंसेस पाए जाते हैं, ठीक है। सोइल के अंदर रॉक के छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, इनके साइज अलग-अलग हो सकते हैं। इसके अलावा सोइल के अंदर डिकेड लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म सड़ गल चुके हैं उनसे ह्यूमस बनता है, जो सोइल को फर्टाइल बनाता है, सोइल का टेक्सचर इंप्रूव करता है, ठीक है। तो पहला तो सोइल के अंदर रॉक के पार्टिकल्स पाए जाते हैं, हमने ऊपर यहाँ भी इस पैराग्राफ में भी पढ़ा था। दूसरी क्या है कि सोइल के अंदर ह्यूमस पाई जाती है जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के सड़ने से बनती है। इसके अलावा सोइल के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी पाए जाते हैं बहुत सारे। सोइल की टाइप डिपेंड करती है पार्टिकल्स के साइज के ऊपर, जैसे कि अगर पार्टिकल्स के साइज बड़े हैं तो उसको रेतीली मिट्टी या सैंडी सोइल कहा जाएगा, जो डेजर्ट्स में मिलती है ज़्यादातर। अगर सोइल के पार्टिकल्स काफ़ी बारीक हैं तो उसको हम कहेंगे क्लेई सोइल या चिकनी मिट्टी कहेंगे हम उसको। जो सोइल की क्वालिटी है वो डिपेंड करती है ह्यूमस कितना उसके अंदर। ह्यूमस की क्वांटिटी जितनी अच्छी होगी, सोइल की क्वालिटी भी, फर्टिलिटी भी उतनी ही अच्छी होगी। इसके अलावा सोइल के अंदर पाए जाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी सोइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं। ह्यूमस जो है, जो हमने ऊपर बताया, ये काफ़ी बड़ा फैक्टर है सोइल की स्ट्रक्चर को डिसाइड करने के लिए, क्योंकि इससे सोइल पोरस बनती है, उसके अंदर छेद हो जाते हैं। छेद होने की वजह से वाटर और एयर आसानी से सोइल के अंदर डीप तक जा सकती है, ठीक है।
तो ये ह्यूमस इस तरीके से सॉइल को फर्टाइल बनाती है, यहाँ पे इसने बता दिया है। How does humus make soil more fertile, इसका आंसर यहाँ पे है। जो मिनरल न्यूट्रिएंट्स किसी भी पर्टिकुलर सॉइल में पाए जाते हैं वो डिपेंड करता है रॉक्स के ऊपर। जैसे कुछ प्लांट्स, जैसे कि कॉटन जो है वो क्ले सॉइल में अच्छी उगती है, ब्लैक सॉइल में अच्छी उगती है वो, क्योंकि जिस रॉक जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए कॉटन को वो न्यूट्रिएंट्स उस सॉइल में पाए जाते हैं। उस सॉइल के अंदर वो न्यूट्रिएंट्स कहाँ से आए? उस पेरेंट रॉक से आए जिसको टूटने से वो सॉइल बनी है। ठीक है, तो सॉइल का न्यूट्रिएंट कंटेंट, ह्यूमस और सॉइल की डेप्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो डिसाइड करते हैं कि सॉइल के अंदर प्लांट्स कितने और कैसे उग पाएंगे, कि डेप्थ कितनी है सॉइल की, सॉइल कवर कितना डीप है, सॉइल के अंदर ह्यूमस कितना है, सॉइल की क्वालिटी कैसी है, किस रॉक से सॉइल बनी है, न्यूट्रिएंट्स कौन से हैं सॉइल के अंदर, इन सब के ऊपर डिपेंड करता है। जो सॉइल की सबसे ऊपरी लेयर होती है उसके अंदर ह्यूमस और लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं जो सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं, और इस लेयर को कहा जाता है top soil. Most fertile layer होती है, सबसे ऊपर वाली लेयर होती है। टॉप सॉइल की क्वालिटी ही डिसाइड करती है कि उस एरिया में किस तरह की बायोडाइवर्सिटी मिलेगी, कितनी तरह के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाएंगे और वो किस संख्या में पाए जाएंगे, कितनी तरह के और नंबर्स क्या होंगे उनके। ये टॉप सॉइल की क्वालिटी के ऊपर ही डिपेंड करता है। लेकिन आजकल जो हम खेती के तरीके अपनाते हैं जिसमें हम ज़्यादा फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते हैं, इनसे सॉइल का स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हो रहा है। सॉइल के अंदर पाए जाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो सॉइल को न्यूट्रिएंट रिच बनाते थे वो मर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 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 केमिकल्स डालने की वजह से सॉइल का नुकसान हो रहा है। ठीक है, सॉइल के अंदर पाए जाने वाले अर्थवॉर्म्स, अर्थवॉर्म्स को फार्मर्स फ्रेंड कहा जाता है क्योंकि सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। अर्थवॉर्म्स भी मारे जाते हैं। ठीक है, अर्थवॉर्म्स अगर सॉइल के अंदर रहें तो सॉइल के अंदर ह्यूमस कंटेंट अच्छा होगा, सॉइल की फर्टिलिटी वो बना के रखेंगे। फर्टाइल सॉइल बड़ी जल्दी ही बंजर हो जाती है, अनफर्टाइल हो, इनफर्टाइल हो जाती है अगर सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस फॉलो ना की जाएं तो। आप क्रॉप उगाइए, क्रॉप उगाने से कोई मना नहीं कर रहा, लेकिन आप ध्यान रखिए कि आप इतने ज़्यादा केमिकल्स मत डालिए कि सॉइल का टेक्सचर और स्ट्रक्चर ही चेंज हो जाए। तो अगर हम सॉइल के अंदर से यूजफुल कंपोनेंट्स को निकाल रहे हैं, हार्मफुल सब्सटेंसेस को डाल रहे हैं जो सॉइल की फर्टिलिटी को एडवर्सली इफेक्ट कर रहे हैं, तो इससे हम ऑर्गेनिजम्स की डाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्योंकि किसी भी इलाके में पाए जाने वाले प्लांट्स और एनिमल्स वहां की सॉइल के ऊपर ही डिपेंड करेंगे। ठीक है, अगर वहां की सॉइल अच्छी होगी तो वहां प्लांट्स अच्छे उगेंगे, डाइवर्सिटी होगी वहां पे और प्लांट्स की संख्या भी ज़्यादा होगी। और अगर प्लांट्स ज़्यादा होंगे तो वहाँ पे एनिमल्स की पॉपुलेशन भी और डाइवर्सिटी भी आराम से बढ़ेगी। तो अगर हम सॉइल के अंदर यूजफुल सब्सटेंसेस को निकालते हैं, अदर हार्मफुल सब्सटेंसेस को डालते हैं, तो इस प्रोसेस को कहा जाता है सॉइल पोल्यूशन। ठीक है, जो सॉइल हम आज देखते हैं उसको बनाने में बहुत लंबा समय लगा है। ठीक है, कुछ फैक्टर्स जिन्होंने सॉइल को बनाया था और सॉइल को कैरी करके वहाँ पे लेके आए थे, वो सॉइल को रिमूव भी कर सकते हैं। जैसे अगर लूज सॉइल के ऊपर से पानी बहेगा, जैसे डेजर्ट सॉइल के ऊपर से अगर पानी बहेगा तो वो क्या करेगा, टॉप सॉइल को पानी अपने साथ बहा ले जाएगा, फर्टाइल लेयर को अपने साथ बहा ले जाएगा और पीछे छोड़ जाएगा बंजर जमीन जिसके ऊपर कुछ उगेगा नहीं। इसी तरीके से अगर ढीली मिट्टी के ऊपर से हवाएँ उड़ेंगी, ठीक है, हवाएँ विंड्स चलेंगी, तो वो टॉप सॉइल के पार्टिकल्स को अपने साथ उड़ा ले जाएँगे। आपने देखा भी होगा जब तेज हवाएँ चलती हैं तो मिट्टी उड़ती है, तो वो टॉप सॉइल को अपने साथ उड़ा ले जाती हैं और नीचे वाली जो इनर लेयर्स होती हैं उनको एक्सपोज कर देती हैं, और वो इतनी फर्टाइल नहीं होती प्लांट्स के लिए और एनिमल्स को सपोर्ट करने के लिए। ठीक है, इसीलिए टॉप सॉइल को हमें वैल्यूएबल रिसोर्सेज को बचाना ज़रूरी है। कैसे बचाया जाए, इसने एक एक्टिविटी की है, एक इंक्लाइंड प्लेन लिया है जहाँ पे मिट्टी के ऊपर घास उगी हुई है, और एक इंक्लाइंड प्लेन लिया है जहाँ पे अकेली मिट्टी है। हाँ, अगर हम पहले के ऊपर पानी डालते हैं तो मिट्टी नीचे बह के नहीं आती है, आती भी है तो बहुत कम आती है, नाम मात्र की आती है। लेकिन यहाँ पे लगभग सारी ही मिट्टी नीचे की तरफ बहना शुरू कर देती है। इसलिए ये कहता है कि वेजिटेशन कवर, प्लांट्स का उगाना बहुत ज़रूरी है ढीली मिट्टी में। मिट्टी को कभी भी अनअटेंडेड नहीं छोड़ना चाहिए, उसके अंदर घास या छोटे प्लांट्स या बड़े प्लांट्स उगा के रखने चाहिए। वो जो प्लांट्स हैं, प्लांट की रूट्स हैं, वो मिट्टी को होल्ड करके रखती हैं और बहती हुई हवा और पानी के साथ उसको इरोड नहीं होने देती, सॉइल इरोजन को बचाती हैं वो। प्लांट की रूट सॉइल इरोजन को बचाने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। ठीक है, सॉइल इरोजन का मतलब होता है मिट्टी की टॉप लेयर को अपने साथ जब बहता हुआ हवा, बहती हुई हवा या बहता हुआ पानी उड़ा ले जाता है। लेकिन हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं नए नए शहर बसाने के लिए, फैक्ट्रियां लगाने के लिए, जिससे जिससे बायोडाइवर्सिटी तो डिस्ट्रॉय हो ही रही है, सॉइल इरोजन भी हो रहा है। टॉप सॉइल को रिमूव कर दिया जाता है बहते हुए हवा और पानी के द्वारा। ठीक है, और ऐसा हिल्स में और माउंटेन्स में और भी ज़्यादा आसानी से होता है क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी ढलान मौजूद होती है। तो एक तो वो ढलान काम में आती है मिट्टी को उड़ाने में, और ऊपर से हवा और पानी अपना काम कर देते हैं। ठीक है, हमें सॉइल इरोजन की इस प्रोसेस को रिवर्स करने की कोशिश करनी चाहिए। डिफिकल्ट है लेकिन कोशिश करनी चाहिए। वेजिटेटिव यानी वेजिटेशन, हरियाली, प्लांट्स उगाने चाहिए सॉइल के ऊपर, ताकि इससे क्या फ़ायदा होगा, पहली बात तो सॉइल इरोजन नहीं होगा, दूसरी बात अगर वहाँ पे प्लांट्स उगे हुए हैं तो वाटर परकोलेशन अच्छा होगा अंडरग्राउंड में, जो बारिश का पानी उसके ऊपर गिरेगा वो उस मिट्टी के थ्रू छन के नीचे अंडरग्राउंड वाटर में चला जाएगा। और आप सबको पता है कि ज़्यादातर अर्बन एरियाज में और रूरल एरियाज में अंडरग्राउंड वाटर का ही यूज़ किया जाता है। आगे आता है हमारा बायोजियोकेमिकल साइकिल्स। ठीक है, बायोजियोकेमिकल साइकिल्स में हम क्या पढ़ेंगे, जैसे हम ये पढ़ेंगे कि किस तरीके से वाटर जो है वो क्लाउड से नीचे आता है, समुद्रों में आता है, ज़मीन के ऊपर गिरता है और फिर वापस जो है वो बादल बन के ऊपर पहुँच जाता है। तो ये कंप्लीट साइकिल है, जहाँ से पानी की शुरुआत हम करेंगे वहीं पे पानी वापस आ जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से जैसे वाटर का एक साइकिल होता है, ठीक है, circulation of water between land and ocean. उसी तरीके से ऑक्सीजन साइकिल होता है, कार्बन साइकिल होता है, नाइट्रोजन साइकिल होता है। ठीक है, इन सबको मिला के क्या कहा जाता है? बायोजियोकेमिकल साइकिल्स। ठीक है, बायोजियोकेमिकल साइकिल्स में हम बायोस्फीयर के बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स को स्टडी करते हैं, यानी लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स किस तरीके से चीज़ों को यूज अप करते हैं, नेचर में से किस तरह से चीज़ों को लेते हैं और फिर किस तरीके से नेचर को वापस करते हैं। ठीक है, ये जो बायोजियोकेमिकल साइकिल्स हैं डायनेमिक एंड स्टेबल है। ठीक है, डायनेमिक का मतलब हमेशा चलते रहते हैं। स्टेबल क्यों? क्योंकि जो अमाउंट है सब्सटेंस की वो फिक्स्ड रहती है, इसलिए इनको स्टेबल कहा जाता है। यानी जितना पानी समुद्रों से, नदियों से निकाला जाता है, उतना ही पानी एक प्रोसेस के जरिए, वाटर साइकिल के जरिए वापस भी आ जाता है। तो ये डायनामिक सिस्टम है क्योंकि पानी खड़ा नहीं है, मूव कर रहा है। स्टेबल इसलिए है क्योंकि पानी की क्वांटिटी एक पर्टिकुलर सोर्स में लगभग उतनी ही रहती है, मेजर चेंजेस नहीं आते हैं। ठीक है, तो इस तरह के जो इंटरेक्शंस होते हैं मैटर और एनर्जी के ट्रांसफर के अलग-अलग कंपोनेंट्स के बीच में होते रहते हैं, और इस ट्रांसफर को जब हम स्टडी करते हैं तो उसी को कहा जाता है बायोजियोकेमिकल साइकिल्स। यानी बायोजियोकेमिकल साइकिल्स में, uh, we study a constant interaction between biotic and abiotic component of the biosphere and these cycles form a dynamic and stable system. ये इसकी डेफिनेशन आप लिख सकते हैं। सबसे पहले आता है वाटर साइकिल। वाटर साइकिल के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले से जानते भी हैं, ठीक है। वाटर साइकिल के बारे में पहले से आप लोग जानते भी होंगे, इसको हाइड्रोलॉजिकल साइकिल भी कहा जाता है। देखिए, जो वाटर इवेपोरेट होता है वाटर बॉडी से, सीज से, ओशन से, रिवर से, और जो वाटर वेपर्स कंडेंस होके ऊपर बादल बनाते हैं, फिर उन बादलों से बारिश होती है, ये हम पढ़ चुके हैं। लेकिन देखिए, लगातार पानी इवेपोरेट होता रहता है सीज और ओशंस में से, लेकिन सीज और ओशंस का पानी कभी खत्म नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इवेपोरेशन के जरिए पानी निकाला जा रहा है सीज एंड ओशंस में से, क्लाउड फॉर्मेशन की जा रही है, इसका मतलब कोई ना कोई ऐसी प्रोसेस भी है जो सीज एंड ओशंस में पानी वापस लेके आ रही है। इसका मतलब इन वाटर बॉडीज में पानी वापस भी आ रहा है। ये पूरी प्रोसेस जिसमें पानी इवेपोरेट होता है, बादल बनते हैं, बारिश के फॉर्म में पानी ज़मीन के ऊपर गिरता है और फिर वो पानी नदियों नालों से होता हुआ वापस उसी समुद्र में, उसी ओशन में आ जाता है जहाँ से वो शुरू हुआ था। इस पूरे चक्र को क्या कहा जाता है? वाटर साइकिल कहा जाता है। जो सर्कुलेशन होती है पूरी, समुद्रों से पानी पानी इवेपोरेट होकर क्लाउड्स बने, क्लाउड्स ने फिर बारिश करी, वो बारिश का पानी ज़मीन के ऊपर गिरा, नदियों नालों से होता हुआ सीज और ओशंस के अंदर वापस आया। इस पूरी सर्कुलेशन को वाटर साइकिल कहा जाता है। ये वाटर साइकिल उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है जितना कि ऊपर वाली लाइंस में समझाया गया है।
जितना भी पानी ज़मीन के ऊपर गिरता है वो इमीडिएटली समुद्र तक वापस नहीं आता, उसमें से कुछ अंडरग्राउंड चला जाता है, फ्रेश वाटर का सोर्स बन जाता है। अब इस अंडरग्राउंड वाटर में से कुछ पानी हम निकाल लेते हैं, कुछ पानी स्प्रिंग्स के जरिए, स्प्रिंग्स होते हैं ना जैसे नेचुरल स्प्रिंग्स होते हैं जम्मू कश्मीर साइड और दूसरी जगह भी पाए जाते हैं, स्प्रिंग्स के जरिए ऊपर आ जाता है, या फिर हम वेल्स और ट्यूबवेल्स के जरिए अंडरग्राउंड वाटर को निकाल लेते हैं। इसी वाटर को terrestrial animals, land animals use करते हैं अपनी लाइफ प्रोसेसेस को पूरा करने के लिए। मैंने आपको पहले भी बताया कि जितनी भी लाइफ प्रोसेसेस होती हैं वो वाटर की प्रेजेंस में ही हो सकती हैं। अब वाटर साइकिल का एक और इंपॉर्टेंट पार्ट, एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है? वाटर जो है वो अपने अंदर सब्सटेंसेस को डिसॉल्व कर सकता है, इस क्वालिटी के बारे में सबको पता है, इसीलिए वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहा जाता है। जैसे वाटर जो है वो रॉक्स के ऊपर से गुजरता है तो वो रॉक्स के अंदर से कुछ मिनरल्स को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, ठीक है, रॉक्स के अंदर से कुछ मिनरल्स को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, और फिर ये मिनरल रिच वाटर कहाँ आता है? रिवर्स में आता है। रिवर्स से कहाँ आता है? लैंड से ये सी में जाता है। रिवर्स जो है अपनी न्यूट्रिएंट्स को लैंड से सी में लेके जाती है। और फिर समुद्र में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स, मरीन ऑर्गेनिजम्स का मतलब खारे पानी में, सलाइन वाटर में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स इन्हीं न्यूट्रिएंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ये था वाटर साइकिल। आगे आता है नाइट्रोजन साइकिल। नाइट्रोजन गैस के बारे में आपको पता ही होगा, 78% जो है हमारे एटमॉस्फेयर का वो नाइट्रोजन से बना हुआ है, 21% ऑक्सीजन से बना हुआ है। नाइट्रोजन बहुत सारे इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स जैसे कि प्रोटीन्स का, डीएनए और आरएनए जो हमारा होता है, deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid, vitamins का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है नाइट्रोजन, इन सब के अंदर नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है। इसके अलावा नाइट्रोजन बहुत सारे अल्कलॉइड्स में, यूरिया में, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों में पाया जाता है। इसीलिए नाइट्रोजन एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, ठीक है। लेकिन लिविंग ऑर्गेनिजम्स एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकती। जैसे जब हमें ऑक्सीजन चाहिए होता है तो हम अपने जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम के जरिए एयर में से ऑक्सीजन को ले लेते हैं सांस के जरिए और फिर उसको यूज़ कर लेते हैं। ये काम हम नाइट्रोजन के साथ नहीं कर सकते, ध्यान रखें आप इस बात का, बिकॉज नाइट्रोजन का जो एन टू मॉलिक्यूल होता है ये काफ़ी इनर्ट होता है, काफ़ी अनरिएक्टिव होता है, ऑक्सीजन से भी ज़्यादा अनरिएक्टिव होता है, इसीलिए इसको डायरेक्टली इस्तेमाल ज़्यादातर लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं कर सकते। लेकिन कुछ स्पेशल बैक्टीरिया होते हैं, कुछ स्पेशल लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो इस इनर्ट नाइट्रोजन मॉलिक्यूल को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में NO3, NO2 में कन्वर्ट कर देते हैं, फॉर इन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स यूज अप कर सकते हैं। इन बैक्टीरिया को नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कहा जाता है। Nitrogen fixing bacteria free living यानी अकेले भी रह सकते हैं, या फिर कई बार ये डाइकोट प्लांट्स, डाइकोटिलीडन प्लांट्स जो होते हैं, एंजियोस्पर्म जो प्लांट होते हैं, डाइवर्सिटी वाले चैप्टर में आया था बायोलॉजी में, डाइकोट प्लांट्स की रूट्स नोड्यूल्स में भी ये पाए जा सकते हैं, ठीक है। तो फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, डाइकोट प्लांट्स की रूट्स में भी पाए जा सकते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। इसके अलावा जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं, जैसे दालों के जो प्लांट्स होते हैं, उनकी रूट्स में भी पाए जा सकते हैं ये प्लांट्स, ठीक है। वहाँ पे क्या होते हैं, रूट्स की कुछ स्पेशल रूट नोड्यूल्स होते हैं, उनके अंदर पाए जाते हैं ये, ठीक है। इन बैक्टीरिया के अलावा तो पहला प्रोसेस तो क्या हो गया, नाइट्रोजन को नाइट्रोजन कंपाउंड्स में कन्वर्ट करने का, नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में कन्वर्ट करने का, ताकि लिविंग ऑर्गेनिजम्स उनको यूज कर सके। पहला प्रोसेस हो गया नाइट्रोजन फिक्सेशन या नाइट्रिफिकेशन भी बोल सकते हैं इसको, बाय स्पेशल बैक्टीरिया, ठीक है। इसके अलावा जो लाइटनिंग होती है वो भी एक फिजिकल प्रोसेस है जिसके जरिए नाइट्रा-, नाइट्रोजन को, एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। लाइटनिंग के वक्त ऊपर काफ़ी हाई टेम्परेचर और प्रेशर एग्जिस्ट करता है, जिससे जो एयर है वो नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन की ऑक्साइड्स में कन्वर्ट हो जाती है। फिर ये जो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं, जो नाइट्रेट्स नाइट्राइट्स हैं, ये बारिश के पानी में डिसॉल्व होके बारिश के साथ नीचे आ जाते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं और फिर अलग-अलग प्लांट्स इनको यूज़ कर सकते हैं। तो पहली प्रोसेस हमने पढ़ ली, दूसरी लाइटनिंग, ठीक है, वो भी मैंने आपको बता दी है। अब आगे जो नाइट्रोजन को हमने कन्वर्ट कर लिया है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में, नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में, अब इन नाइट्रोजन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स को अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स यूज अप कर लेंगे। प्लांट्स इन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को सक कर लेते हैं पानी के साथ, ठीक है, पानी के साथ, अ, सक कर लेते हैं और अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट कर देते हैं। अमीनो एसिड्स भी नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स होते हैं। अमीनो एसिड्स का इस्तेमाल प्रोटीन्स बनाने के लिए किया जा सकता है, ठीक है। कुछ और बायोकेमिकल प्रोसेसेस भी होती हैं जिनके जरिए नाइट्रोजन कंपाउंड्स बनाए जाते हैं। सबसे मेन कंपाउंड तो बनाए जाते हैं अमीनो एसिड्स और प्रोटीन्स, लेकिन दूसरे कंपाउंड्स भी बनाए जाते हैं। अब प्लांट्स के बनाए हुए इन प्रोटीन्स को, अमीनो एसिड्स को और बाकी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स को एनिमल्स कंज्यूम करते हैं, ठीक है। जो एनिमल्स उनके फ्रूट्स को, पत्तों को खाते हैं, वो इनको कंज्यूम करते हैं। एक बार जब एनिमल और प्लांट मर जाता है जिसके अंदर अमीनो एसिड है, जिसके अंदर नाइट्रेट्स नाइट्राइट्स हैं, तो जो सॉइल के अंदर कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो दोबारा उन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन में चेंज कर देते हैं और इन बैक्टीरिया को कहा जाता है डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। इन बैक्टीरिया को कहा जाता है डी डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया और इस प्रोसेस को कहा जाता है डी नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन या नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या था? Conversion of atmospheric nitrogen into nitrates and nitrites so that they can be used up by life forms. ये नाइट्रिफिकेशन था। डीनाइट्रिफिकेशन का मतलब क्या है? Conversion of nitrates and nitrites into back into atmospheric nitrogen is called denitrification, ठीक है।
डीनाइट्रिफिकेशन कहा जाता है। तो ये नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स बैक्टीरिया क्या करता है, दोबारा एलिमेंटल नाइट्रोजन में, एलिमेंटल यानी जहाँ से ली गई थी उसी में कन्वर्ट करके एटमॉस्फेयर में डाल देता है। तो ये नाइट्रोजन साइकिल है नेचर का, जिसमें नाइट्रोजन जो है वो एटमॉस्फेयर से ले ली जाती है और फिर वापस दे भी दी जाती है। ठीक है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बनाए जाते हैं नाइट्रोजन के ज़रिए, लिविंग बींग्स के अंदर पाया जाता है। लेकिन जो nitrogen living beings use up करते हैं वो मरने के बाद, ठीक है, या जैसे भी एटमॉस्फेयर को रिटर्न कर देते हैं। अब यहाँ पे एक स्केच है हमारा, उस स्केच को डिस्कस करते हैं हम। देखिए इस स्केच में क्या बताया गया है, जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है वो सबसे पहले नाइट्रिफिकेशन के जरिए, एटमॉस्फेरिक या नाइट्रोजन इंडस्ट्रियल फिक्सेशन के जरिए वो यूज़अप की जाती है। उसमें से कुछ को वापस डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया डीनाइट्रीफाई करके डाल देते हैं, उसको यूज़अप ही नहीं कर पाते हैं, उसको कोई यूज़अप ही नहीं कर पाता है। वापस पहले कुछ बैक्टीरिया उसको नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, फिर जो डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं वो नाइट्रेट्स और नाइट्राइट से दोबारा एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन बना देते हैं। वो नाइट्रोजन कंपाउंड्स के साथ ऐसा होता है जो यूजअप नहीं हो पाते हैं। अब जो प्लांट्स हैं उनके लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं स्पेशल बैक्टीरिया। प्लांट्स उस नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, प्लांट्स उसको अमोनिया में चेंज कर देते हैं, अमीनो एसिड्स में चेंज कर देते हैं, या फिर उन नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स को एनिमल्स खा लेते हैं। दोनों काम कर सकते हैं ना प्लांट्स। हो सकता है उनके अंदर जो नाइट्रोजन मौजूद है, जो नाइट्रेट नाइट्राइट पसंद है, मौजूद हैं, वो अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएं। हो सकता है एनिमल्स उनको खा लें। ठीक है, एनिमल्स भी उनसे अमोनिया ही बनाएंगे अगर खा लेंगे तो। अब इस अमोनिया से नाइट्रेट बनाई जाएगी, नाइट्राइट बनाई जाएगी, नाइट्रेट से नाइट्रेट बनाई जाएगी, और फिर इस नाइट्रेट को वापस या तो नाइट्रोजन के एटमॉस्फेयर में डाल दिया जाएगा डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के द्वारा, या फिर इस नाइट्रेट को दोबारा जो प्लांट्स हैं वो एब्जॉर्ब कर लेंगे दोबारा फिर से वही साइकिल चलाने के लिए। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जितनी नाइट्रोजन निकाली जा रही है एटमॉस्फेयर से, लगभग उतनी ही नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर को वापस भी दी जा रही है। आगे आता है कार्बन साइकिल। कार्बन जो है वो अलग अलग फॉर्म्स में पाया जाता है अर्थ के ऊपर। एलिमेंटल फॉर्म में यानी प्योर फॉर्म में पाया जाता है डायमंड और ग्रेफाइट में। ठीक है, एक डायमंड होता है, एक ग्रेफाइट होता है, एक बकमिंस्टर फुलरीन होता है। इन ये प्योरली कार्बन के बने होते हैं। Diamond is made purely of carbon. अगर आप कार्बन को, डायमंड को हाई डिग्रीज पे बर्न करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और कुछ नहीं बनेगा। ठीक है, तो इसके अलावा कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड में भी पाया जाता है एटमॉस्फेयर में। कार्बोनेट्स और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स जिनके पीछे CO3 लगा होता है वो कार्बोनेट्स होते हैं, जिनके पीछे HCO3 लगा होता है वो हाइड्रोजन कार्बोनेट्स या फिर इनको बाइकार्बोनेट्स भी बोलते हैं। ठीक है, इसके अलावा कार्बन प्रोटीन्स में, कार्बोहाइड्रेट्स में, फैट्स में भी, न्यूक्लिक एसिड्स और विटामिन्स में भी पाई जाती है।
एनिमल्स के जो स्केलेटन्स होते हैं, एंडोस्केलेटन्स और एक्सोस्केलेटन्स होते हैं, जो हड्डियाँ होती हैं ऑर्गेनिजम्स के अंदर, चाहे वो शरीर के बाहरी हिस्से में हो चाहे अंदरूनी हिस्से में हो, उनके अंदर कार्बोनेट सॉल्ट्स होते हैं, यानी कि उनके अंदर भी कार्बन पाया जाता है। ठीक है, कार्बन को लाइफ फॉर्म्स में कौन डालता है? अब ये तो हमने पढ़ लिया भाई कहाँ कहाँ कार्बन पाया जाता है। लाइफ फॉर्म्स में कार्बन डालता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या करता है? क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में, ठीक है, किसमें चेंज कर देता है? ग्लूकोज में। C six H twelve O six एक मॉलिक्यूल होता है ग्लूकोज, उसमें चेंज कर देता है। तो जो कार्बन की एंट्री लिविंग वर्ल्ड में करवाती है वो कौन सी प्रोसेस करवाती है? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस कौन सी प्रोसेस है? वो प्रोसेस जिसमें ग्रीन प्लांट्स क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में चेंज कर देते हैं और साथ में वाटर की भी हेल्प लेते हैं ऐसा करने के लिए। अब इन ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स को एनर्जी के लिए यूज किया जा सकता है या दूसरे इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए भी यूज किया जा सकता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के द्वारा। जो ग्लूकोज का यूज है एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए, वो रेस्पिरेशन के जरिए करते हैं ऑर्गेनिजम्स। ऑर्गेनिजम्स जब रेस्पिरेशन करते हैं तो इस ग्लूकोज को, और ज्यादातर ऑर्गेनिजम्स ग्लूकोज और ऑक्सीजन का यूज करके एनर्जी विड्रॉ करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड वापस छोड़ देते हैं। यानी जो कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज को बनाने के लिए यूज की गई थी उसको वापस निकाल दिया जाता है नाकों के जरिए। हम लोग जो करते हैं ना, रेस्पिरेशन करते हैं तो हम वापस निकाल देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो ऑक्सीजन का यूज करते ही नहीं है, वो ग्लूकोज से कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनाते, कुछ और ही बना देते हैं, लैक्टिक एसिड बना देते हैं या कुछ और बना देते हैं उससे। ठीक है, तो ज़्यादातर ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, रेस्पिरेशन के जरिए कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं और वो कार्बन डाइऑक्साइड वापस एटमॉस्फेयर में आ जाती है। एक और प्रोसेस होती है जो कार्बन डाइऑक्साइड को एडअप करती है एटमॉस्फेयर में, वो है कंबशन। जब भी किसी चीज़ को जलाया जाता है तो वो ऑक्सीजन को यूज अप करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस करती है। जब फ्यूल्स को जलाया जाता है व्हीकल्स के अंदर या फिर हीटिंग के लिए, कुकिंग के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए या इंडस्ट्रीज में, तो वो फ्यूल्स भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का जो परसेंटेज है एटमॉस्फेयर में वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद डबल हो गया है, क्योंकि ह्यूमन बींग्स ने फॉसिल फ्यूल्स को बहुत जल्दी जल्दी बहुत लार्ज स्केल पे बर्न करना शुरू कर दिया है, which has resulted in increase in the concentration of carbon dioxide in the atmosphere. Carbon की तरह, कार्बन वाटर की तरह रिपीटेडली साइकिल होता रहता है फिजिकल और बायोलॉजिकल एक्टिविटीज के जरिए, यही कार्बन साइकिल है। अब एक बार हम डायग्राम और स्टडी कर लेते हैं। ठीक है, एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको, अ, वाटर के अंदर ले जाया जाता है कार्बोनेट्स बना के, कार्बोनेट्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, और पानी के अंदर जो कार्बोनेट्स होते हैं उनसे मिल जाता है लाइमस्टोन, और फिर ये लाइमस्टोन जो है कार्बन को अपने अंदर, अ, सेव करके रख लेता है। ठीक है, जब भी ये लाइमस्टोन टूटता है या कोई इसको उठा के ले जाता है या ब्रश अप होता है, तब दोबारा फिर से कार्बोनेट बन जाते हैं।
दूसरा, एटमॉस्फेयर की carbon dioxide plants take up कर ले, करते हैं। अब ये प्लांट्स क्या कर सकते हैं? पहली बात तो प्लांट्स जो है वो लाखों सालों के बाद मरने के बाद कोयला बना देते हैं, और जब हम उस कोयले को जलाते हैं तो दोबारा क्या निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड वापस निकलती है। तो यहाँ से आप एक एरो ऐसे भी खींच सकते हैं, कोल को बर्न करके भी तो कार्बन डाइऑक्साइड ही निकलती है। तो जो प्लांट्स ली थी एटमॉस्फेयर से वो वापस आ गई है। दूसरा, ये प्लांट्स क्या कर सकते हैं? दूसरा, ये प्लांट्स पेट्रोलियम में बदल सकते हैं। ठीक है, कोल भी बन सकते हैं, पेट्रोलियम भी बन सकते हैं। अगर पेट्रोलियम बनेंगे तो भी जलने के बाद क्या होगा इनका? कार्बन डाइऑक्साइड बना के एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड वापस डाल देंगे। ठीक है, अगला, हो सकता है प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड को एनिमल्स टेकअप कर लें। ठीक है, एनिमल्स क्या करेंगे? तो पेट्रोलियम बनाएँगे या फिर अपनी शेल्स बनाएँगे। अगर शेल्स बनाएँगे तो कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स हो जाएगी, कार्बन फिक्स हो जाएगा। और अगर पेट्रोलियम बनाएँगे तो जब भी हम पेट्रोलियम को निकालेंगे ज़मीन में से और उसको बर्न करेंगे तो वापस कार्बन डाइऑक्साइड निकल के एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। या फिर प्लांट्स खुद भी रेस्पिरेशन करके वापस कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर में छोड़ सकते हैं। एनिमल्स भी रेस्पिरेशन और डिकम्पोजिशन के जरिए टेकन अप कार्बन डाइऑक्साइड को वापस एटमॉस्फेयर में रिलीज कर सकते हैं। इसका मतलब पता है आप लोगों को, यहाँ पे ये दो लाइनें मैंने खींची हैं, ये रेस्पिरेशन और डिकम्पोजिशन को शो करती हैं। प्लांट्स क्या करते हैं, दिन के वक्त जब सनलाइट अवेलेबल होती है तो वो ऑक्सीजन को टेकअप करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड को टेकअप करते हैं, ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करते हैं। रात के वक्त जब सनलाइट नहीं होती तो वो रिवर्स करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं वो हमारी तरह। ठीक है, और हम लोग क्या करते हैं, एनिमल्स क्या करते हैं, हम लोग रेस्पिरेशन के जरिए जो ऑक्सीजन हमने टेकअप की है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को रेस्पिरेशन के जरिए बाहर निकालते रहते हैं। ठीक है, ऑक्सीजन लेते रहते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते रहते हैं। तो इस तरीके से जो कार्बन का कंटेंट है वो एटमॉस्फेयर में वो मोर और लेस फिक्स्ड रहता है, ज़्यादा चेंजेस उसके अंदर नहीं आते हैं। क्योंकि कुछ प्रोसेसेस अगर कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर में से निकाल रही हैं तो कुछ ऐसी प्रोसेसेस भी हैं जो वापस कार्बन डाइऑक्साइड को रिटर्न कर रही हैं एटमॉस्फेयर में। ठीक है, आगे आता है ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में। ठीक है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, देखिए, ग्रीन हाउस होता है कांच का बना हुआ, उस ग्रीन हाउस के अंदर क्या होता है, हीट को ट्रैप करता है ग्लास। इसीलिए उस ग्लास हाउस के अंदर, उस ग्रीन हाउस के अंदर सराउंडिंग से ज़्यादा टेम्परेचर होता है, सराउंडिंग से ज़्यादा हीट होती है, सराउंडिंग से ज़्यादा एनर्जी होती है। और इस ग्रीन हाउस के अंदर अक्सर ट्रॉपिकल प्लांट्स को, जिनको धूप ज़्यादा चाहिए होती है, उनको उगाया जाता है, उनको गर्म रखा जाता है विंटर्स के वक्त। इस तरह के एनक्लोजर्स को कांच से बनाया जाता है, इनको ग्रीन हाउस कहा जाता है। ग्रीन हाउसेज को ग्रीन हाउस नाम ही इसी एटमॉस्फेरिक फिनोमिनन के ऊपर, ग्रीन हाउस इफेक्ट के ऊपर दिया गया है, क्योंकि वो ग्रीन हाउस का काम करते हैं, क्योंकि वो ग्रीन हाउस इफेक्ट का हेल्प करके प्लांट्स को ग्रो करने में हेल्प करते हैं।
ठीक है, अब कुछ स्पेशल गैसेज होती हैं एटमॉस्फेयर में, जैसे जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, जो हीट को एस्केप नहीं करने देती, हीट को पकड़ के रखती हैं। अगर इन गैसेज की परसेंटेज एटमॉस्फेयर में बढ़ने लगे तो इससे ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ने लगेंगे, और इसी बढ़ते हुए ग्लोबल टेम्परेचर को क्या कहा जाता है? ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। Carbon dioxide major green house gas है, इसके अलावा वाटर वेपर्स भी होते हैं, ठीक है, जो ग्रीन हाउस में गैस में कंट्रीब्यूट करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट जो पिछले कुछ सालों में बढ़ा है एटमॉस्फेयर में, उसकी वजह से हीट ट्रैप हो रही है, ग्रीन हाउस इफेक्ट ज़्यादा हो रहा है और ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ठीक है, लेकिन स्टूडेंट्स एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट यहाँ आपकी बुक में बताया नहीं गया है। अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट ना होना तो हम लोग जिंदा नहीं रह सकते, क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैसेज प्रेजेंट हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, उनकी वजह से ही जो अर्थ का टेम्परेचर है वो सडनली वो हीट को ट्रैप कर लेती हैं। इससे क्या होता है, जो टेम्परेचर है अर्थ का वो एकदम से बढ़ नहीं पाता और ना ही एकदम से घट पाता है वो रात के वक्त। रात के वक्त तो हीट को थोड़ा थोड़ा करके छोड़ती हैं। ठीक है, तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं तो एडवांटेज भी हैं। ग्रीन हाउस इफेक्ट ये जो एस्पेक्ट है ये आपकी बुक में नहीं दिया गया, लेकिन एक सच है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से ही लाइफ को सपोर्ट मिलता है इस प्लेनेट पे। आगे आता है हमारा last cycle, that that is oxygen cycle. हमारे एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन प्रेजेंट है O2 की फॉर्म में। जो एटमॉस्फेयर है उसके अंदर ऑक्सीजन जो है, O2 जो है, डायटोमिक मॉलिक्यूल जो है ऑक्सीजन का, वो 21% पाया जाता है। इसके अलावा अर्थ के क्रस्ट के अंदर भी ऑक्सीजन के काफी कंपाउंड्स पाए जाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड में भी ऑक्सीजन मौजूद होती है, CO2 होता है ना, तो इसमें भी ऑक्सीजन मौजूद होती है। ठीक है, मेटल्स के ऑक्साइड्स में ऑक्सीजन मौजूद होती है, ऑक्साइड जो भी होगा ना उसके अंदर ऑक्सीजन जरूर होगी। सिलिकॉन ऑक्साइड्स के अंदर ऑक्सीजन होती है, कार्बोनेट्स के अंदर, सल्फेट्स के अंदर, नाइट्रेट्स के अंदर और दूसरे मिनरल्स के अंदर भी ऑक्सीजन पाई जाती है। इसके अलावा ऑक्सीजन कार्बोहाइड्रेट्स में, प्रोटीन्स में, न्यूक्लिक एसिड्स में, फैट्स में, लिपिड्स में, इन सब की स्ट्रक्चर के अंदर ऑक्सीजन भी एक मेन पार्ट होती है। लेकिन जब हम ऑक्सीजन साइकिल की बात करते हैं तब हम बात करते हैं ऑक्सीजन लेवल्स एटमॉस्फेयर के अंदर प्रेजेंट एलिमेंटल ऑक्सीजन की बात करेंगे। ध्यान रखें आप इस बात का, जब हम ऑक्सीजन के बारे में बात, ऑक्सीजन साइकिल की बात करते हैं, then we are talking about the elemental oxygen present in atmosphere. ठीक है, एटमॉस्फेयर में तीन प्रोसेसेस के जरिए ऑक्सीजन यूज अप होती है। वो तीन प्रोसेसेस कौन सी हैं? Combustion, respiration and formation of nitrogen oxides, nitrogen fixation मैंने आपको बताया था नाइट्रोजन साइकिल में। तो ये तीन प्रोसेसेस हैं जो ऑक्सीजन को यूज अप करती हैं एटमॉस्फेयर में से। और एक मेजर प्रोसेस है जो रिटर्न करती है ऑक्सीजन को, दैट इज फोटोसिंथेसिस. ठीक है, वैसे तो मेनली दो हैं, एक तो जो यूज, यूज वाली प्रोसेस है उनमें मेन रेस्पिरेशन है, जो रिटर्निंग प्रोसेस है उनमें मेन फोटोसिंथेसिस है। लेकिन आपके एग्जाम में आ सकता है तीन प्रोसेसेस बताओ जिनसे ऑक्सीजन यूज अप होती है, combustion, respiration, formation of oxides of nitrogen. ठीक है, यहाँ साइकिल में देखिए क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन है उसको रेस्पिरेशन के वक्त हम लोग यूज कर लेते हैं, ठीक है, यूज कर लिया हमने। अब रेस्पिरेशन के वक्त हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन को तो यूज कर लिया, कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस कर दिया, यानी हमने कार्बन डाइऑक्साइड बना दी, ऑक्सीजन घटा दी। अब प्लांट्स क्या करेंगे फोटोसिंथेसिस के वक्त, इस कार्बन डाइऑक्साइड को टेक, टेकअप करके दोबारा ऑक्सीजन बना देंगे। इसका मतलब ऑक्सीजन का लेवल क्या रहा, सेम रहा। जो ऑक्सीजन रेस्पिरेशन करते वक्त हमने यूज अप की थी वो ऑक्सीजन फोटोसिंथेसिस करते हुए प्लांट्स ने दोबारा बना दी, तो लेवल ऑफ ऑक्सीजन क्या रहा, सेम रहा। जो ग्लूकोज बनाया फोटोसिंथेसिस के जरिए, इसके अंदर भी तो ऑक्सीजन है ग्लूकोज के अंदर, देखिए। तो फोटोसिंथेसिस के वक्त जो ग्लूकोज है, रेस्पिरेशन के वक्त हम क्या करते हैं, ग्लूकोज का यूज कर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बना देते हैं, और इसी कार्बन डाइऑक्साइड का और वाटर को यूज करके फोटोसिंथेसिस के वक्त दोबारा ग्लूकोज बना दिया जाता है। तो क्या हुआ, जितना ऑक्सीजन हमने लिया था एटमॉस्फेयर से उतना ही रिटर्न कर दिया, जितना ग्लूकोज को हमने यूज अप किया था उतना ही हमने दोबारा बना दिया। तो जो अमाउंट है ऑक्सीजन की वो क्या रही, सेम रही एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो यहाँ पे मेन जो दो प्रोसेस हैं वो कौन कौन सी है, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस, ठीक है। वैसे तो ऑक्सीजन रेस्पिरेशन के लिए जरूरी मानी जाती है, लेकिन कुछ लाइफ फॉर्म्स ऐसी हैं जिनके लिए ऑक्सीजन जहर का काम करती है। अगर वो ऑक्सीजन में छोड़ दिए जाए ना, कुछ स्पेशल बैक्टीरिया होते हैं, अगर वो ऑक्सीजन में छोड़ दिए जाएं तो वो मर जाएंगे, उनके लिए ऑक्सीजन जहर के समान होती है। जैसे कि जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं वो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ही नाइट्रोजन फिक्सेशन कर सकते हैं, ठीक है, वहीं बिना ऑक्सीजन के ही रहते हैं वो। आगे आता है ओजोन लेयर। जो ओजोन ऑक्सीजन का ट्राइएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होता है ना, ओ थ्री, इसको ओजोन कहा जाता है। ओ टू को ऑक्सीजन मॉलिक्यूल कहा जाता है, ओ थ्री को ओजोन मॉलिक्यूल कहा जाता है। ऑक्सीजन मेनली ओ टू में मिलती है, डायटोमिक मिलती है, लेकिन जो एटमॉस्फेयर की अपर लेयर्स हैं उनके अंदर ट्राइएटॉमिक ऑक्सीजन भी मिलती है जिसको ओ थ्री कहा जाता है, इसको ओजोन कहा जाता है। जो नॉर्मल डायटोमिक ऑक्सीजन होती है, ओ टू होती है, वो हमारे लिए अच्छी है, लाइफ गिविंग है। इसके अपोजिट जो ओ थ्री है वो हमारे लिए पॉइजनस है। ओजोन में अगर आप सांस लोगे तो आपके लिए जहर का काम करेगी वो। लेकिन हम लकी हैं कि ओजोन अर्थ की सरफेस के पास स्टेबल नहीं है, हम जहां रहते हैं वहां पे ओजोन नहीं बनती है, लेकिन ये एटमॉस्फेयर की अपर लेयर्स में पाई जाती है, जहां ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करती है। ये सन से आने वाली हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करती है, उन हार्मफुल रेडिएशंस को हमारे पर तक नहीं आने देती, जिससे हमें स्किन डिजीजेज और कैटरेक्ट हो सकती थी, ठीक है। तो हार्मफुल रेडिएशंस के, हार्मफुल जो रेडिएशंस आती हैं सन की, वैसे तो सन की रेडिएशंस हमारे लिए यूजफुल हैं, लेकिन सन की रेडिएशंस का कुछ हिस्सा ऐसा होता है जो हमारे अंदर स्किन कैंसर और कैटरेक्ट जैसी खतरनाक बीमारियां कर सकता है। तो ये जो ओजोन लेयर है ये उस हार्मफुल पार्ट को, उन अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और हमें बचा लेती हैं।
रिसेंटली ओजोन लेयर के ऊपर एक हॉल डिस्कवर किया गया था, सीएफसी, जिनका इस्तेमाल रेफ्रिजरेंट्स में होता है, कूलिंग के लिए जिनका इस्तेमाल किया जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, जिनके अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन और कार्बन होता है, ये काफ़ी स्टेबल होते हैं। किसी भी बायोलॉजिकल प्रोसेस ये बना तो देते हैं हम इंडस्ट्रीज में, लेकिन वापस इनको उन एलिमेंट्स में कन्वर्ट नहीं कर पाते जिनसे ये बनाए गए थे। तो इसीलिए एटमॉस्फेयर के अंदर सीएफसी की अमाउंट बढ़ती जा रही है। और जब ये सीएफसी ओजोन लेयर तक पहुंचते हैं तो ये ओजोन लेयर के साथ रिएक्ट करके उसको डिप्लीट कर देते हैं, ओ थ्री के साथ रिएक्ट कर लेते हैं, ओ थ्री की अमाउंट कम कर देते हैं। रिसेंटली एंटार्क्टिका के ऊपर एक बहुत बड़ा ओजोन होल डिस्कवर किया गया था। ठीक है, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हमें कौन से परिणाम भुगतने पड़ेंगे अगर ओजोन लेयर ऐसे ही डिप्लीट होती रही तो। बहुत से लोग ये मानते हैं कि हमें चांसेस नहीं लेने चाहिए और ओजोन लेयर को डिप्लीट होने से रोकना चाहिए। ठीक है, तो हमें ओजोन लेयर को फर्दर डैमेज करने से रोकना चाहिए। रिसेंट स्टडीज़ बताती हैं कि जो ये ओजोन होल हुआ था 1990s में, जो ओजोन का होल काफ़ी बड़ा हो गया था, अब ये हील अप हो रहा है, ऐसा देखा गया है, क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स के यूज़ को इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने बैन कर दिया, बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसका यूज़ बैन कर दिया है। तो स्टूडेंट्स, ये था आपका चैप्टर Natural Resources. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा बच्चों, आपके लाइक्स हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल होते हैं। कमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें BrijBala Education यूट्यूब चैनल को, दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आपके डिवाइस तक। Thank you for being with us, thank you for supporting us.